नमस्ते आजी आमें आलचना करिवा पंच्य सक्खा जुगर अन्यतम विसिष्ट कभी अच्चुतानंद दासंक संपर करे। एई पवित्र उतकल खंडरे बहु मुनी रूसी शाधक ज्यानी तांत्रिक मांत्रिक जन्मलाब करी। समस्तंकर भाग्यरे संभव पर हेई नाइन सत्य। किन्तु महापुरुष चुतानंदंकर जिवनरे से सभु संभव हेई पारीजी। सनातन धर्मर प्रतिष्ठा ववईष्णव धर्मर वईशिष्ठ प्रतिपादन पाई जेपरी तांकर जन्म। चे तांकर पटल संभितार पंचम पटलरे उल्लेक करूछन्ती सनातन धर्म स्थापी देह सजाई भी नेमाल भुमिरे सुन्य समाधी पाई भी। सकल पापत अपहारी परम पुरुष भगवान सत्य जुगरे नर नरायन रुपदरी भुमिष्ठ है थिवाबेळे। महापुरुष अच्चुता नंद कुरुपाजल रुशी रुपे जन्म ग्रहन करी थिले। त्रेतया जुगरे रामा बतारे अच्चुता नंद थिले नल सेनापती। द्वापर जुगरे स्रिकृष्ण जन्मने बारू शे जन्म पाई थिले सुधाम गपाल। कली जुगरे स्रिचयतन्य महाप्रभु जन्मी बारू शेहेले अच्चुता नंद। सत्य त्रेतया द्वापर ओ कली जुग पुर्भरु जेते बेडे अनंत जुग थिला। शेते बेडे मध्य से थिले नित्य गलक धामरे सुभाहु ब्रम्ह गपाल। जुगे जुगे भगबानंकर प्रिय सखाभाबरे जन्मग्रहन करी चन्ति महाप्रुष अच्चुता नंद। तेवे ए सबु संपर करे तांकर जो बर्नटी का संस्कुर्त गरंथरे से उल्लेक करी चन्ति पुरा कृत जुगे चाहं महर सिष्च कृपा जलं। चतुर बेदा धिका रोपी सदा रुग बेदपा ठक। त्रेता जुगे रामराज्य पुरंदर नला भिद। शुदामा ब्रजभावेन स्रिकृष नस्य उपाशक। बर्न नांच परे गोपा गोपानां भक्तिरुत्तमा कलोव अच्चुत जन्मस्यात चैटन्यांस मुपागत तो एई परी जन्म विबरणी सुन्य संहिता दी ग्रंथरे तांकर मिले जुग जुग धरी महापुरुस अच्चुतानंद दुख सागर निमग्न मानव समाजर मंगल विधान पाई जन्म धारन करिछंती। कैपल सेतिकी नुहें शेही महापुरुसंकर अच्चिता मनी बरण गीता मलीम बंध गीता पद्म कल्प कली कल्प टिका जन्म गीता ओ जन्म लिळादी ग्रंथमानं करू तांकर द्वादस ओ पंचदस जन्म लिळार विबरण मिले। कली कल्परे से उल्लेक करू छन्ती। बार जन्म मर सिद्धान्त विचार अच्चूती दास प्रकास हाडी समय उपेंद्र कालिया त्रिलोचन सम्भु दास। के बल शेती कीनु है। एई ग्रंथरे ग्रामर नाम मध्यों से उल्लेक करी शन्ती। शे कउचन्ती जे नेमाल छतिया घुमु सुर कुआ बार पन सिंह देश। तिड़ कना कमल लचन पुर बाली पाटना प्रकास। शारंग देशरे महापात्र घरे खुन्टिया नाम हईब। तेवे जानीबु तु बरज नंदन कलंकी प्रकास हईब। पद्मकल परे। एणु महापुरुष अच्चुतानंद तांकर आहो करण कुलरे जन्मिथिबार बर्नना विविन्न टिका ग्रंथरु मिले। तेवे अच्चुतानंद नंकर जन्म सम्पर करे ओडिशारे पंडित मानंक मध्नारे भिन्नबिन्न मतर होहीची अच्चुतानन्द सहित्य बारिधीर मन्थनकारी मृत्तुन्जय रथ अच्चुतानन्द कर जन्म ख्रिष्टाप्द 1460 पूर्बरु वली कहन्ती आर्तवल्ल महंती इंक मतरे ख्रिष्टाप्द 1511 रू 1512 मत ज्यरे बली से मत दियंती पंडित विनायक मिस्रंक मतरे 1499 ख्रिष्टाप्द रे अच्चुतानन्द जन्म ग्रहन करी दिले शैपरी पंडित सुर्जन आरान दास मत दियंती जे उदोई कहनीं मता आनुशारे तांकर जन्म 1499 ख्रिष्टाप्द अन्यतम गवेशक इसाबरे चितरण्यन दास पंडित सुर्जन आरान कर मत कुई सिध्धान्त बली ग्रहन करी छन्ती गवेशक तारिनी चरन रथ मत दियंती जे ख्रिष्टाप्द पंडरस चार रू पंडरस बतीस परजन्त प्रताप्रुद्रंकर राजत्यकालरे अच्चुतानन द थिले किन्तु बास्त बता भिन्न है पारे अईतियासिक मानंकर मतरे प्रताप्रुद्रंकर सिंगाशन आरहन समय 1497 क्रिष्टाप्द ओ से 1536 परजन्त राजुती करी थिले और थात प्रताप्रुद्र 41 वर्ष राजत्यकले अच्चुतानन द निजे राजा प्रताप्रुद्रंकु सब्द ब्रह्म्ह संगितार प्रथम खानीरे उच्छसित प्रसंग्षा करी शन्ती और सेते बेलकु 1588 ख्रिष्टाप्द मात्र अच्चुतानन द नंकर भासारे से कॉछन्ती सुर्ज बंग्षरे मही पतिसार कपिल इंद्र कुले अगतार पुरुषत्तमन रुपती तनुज प्रताप रुद्र देव महाराज केबन गुन कहीबातार जाग जग जग जग्यारु जेबाहार बले अकलंक कुल पवित्र अटी कृतान्तक आयोजा पात्र प्रतक्षे इश्वर समान देही भुकती मुकती पाईव सेही रणे पसिजाये विशम जुद्धे प्रयाण कल्ले नवखंड साधे शे महाराजा पंचबिंस अंके शब्द ब्रह्म्ह संधिता मुकली निशंके सिद्ध संकेत पटांतर नहीं जनी जनम विवर्जित तहीं सब्द ब्रह्म्ह संधिता प्रथम खानीरे से उनलेक करी चन्ती त्यानु एथिरू सहजरे अनुमान करा जाई परिवजे प्रता प्रुद्ध्रंकर पंचबिंस अंक बेलकु अच्चुतानंद जले जुबक है थिबे ता नहले एभडी अनर्गल राज प्रशस्ती बर्णना करीबा संभव है न पारे जगन्ना 10 रचित अन्य एक पथिरू मिली चीजे फ्रता प्रुद्ध्र महाराजंकर नवम अंक ठारू से जन्म नहीं छन्ती एई यो पंच सखा अंकर जन्म एबं भक्ति चंद्रिकार प्रथम ध्यायरे मद्ध एबाबदरे कुहाएची सेही राधा अंस मुही क्रुष्ण अंस जुगते हईब मेला निला चले राजा प्रताप रुद्ध्र से खेत्रा धिप मही पाला। एहांक नवम अंके भक्त जे जन्मिबे पद्मबन चत्र करी एक था कहीलू सुनह उद्धब मने तुही हेतु धरी। तापरे क्रमस समंगरारे बलराम आलीपडारे अनन्त, सिसु अड़ंगरे जसबन्त, नेमालरे अच्चुतानंद प्रभ्रुतिंकर बर्नना करा जाई छी। एनु एहा सहजरे अनुमान करा जाई पारे जे पंद्रश पांच रुप पंद्रश च्छ ख्रिष्ट्याप्द मध्यरे अच्चुतानंद जन्मग्रहन करी थिबा सम्भव बली पंडित कुलमनी पाठी सर्मा उल्लेक करी छन्ति। लुना चित्रतपला मध्यवर्ति त्रिकन भुमिस्त तिलकना बात्रिपूरा ग्रामर महापुरुष अच्चुतानंद पंद्रश च्छ क्रिष्ट्याप्दरे जन्मग्रहन करी थिले होँची कुलमनी पाठी सर्मांकर मत तिलकना बात्रिपुरा ग्रामर प्राइ नेमाल एकमाईल उत्तरकु अबस्थित एठारे दुई बर्ष हेलाबली से उल्लेक करूछंती गोटे जागारे ज अच्चुतानांदंकर जन्मस्थान निरूपित कराजाई नित्य पुजा पाठादी कर्म संपादन कराजाऊची शेठारे अच्चुतानांदंकर पांच बर्ष समय अध्ययन करूतिवा स्थानर मध्य संधान मिलीची बली कुलमनी पाठी सर्मा उल्लेक करी छंती त्यांकर रचित सुन्यसंघीता गरुडगीता गुरुभक्ती गीता जनम गीता जनम लिडा सब्तदस पटल कलकलप जनम कहानी अबतार मालीकादी ग्रंथानु शारे भुमिष्ट है थिले तांकर पितामहंकर नाम थिला गपिनात महान्ती और पितांकर नाम थिला दिनबंधु महान्ती मातांकर नाम पद्मा बती तांकर परे दुईगोटी भाई और गोटी भौनी मध्यों जनम ग्रहन करी थिले चोराशी जन्तर पुस्ट करे से लेखी जन दिनबंधु महांतिंक गरे जनम लभिली रात्र निशारे। दिनबंधु महांतिंक गरे जनम लभिली रात्र निशारे। दिनबंधु महांतिंक गरे जनम लभिली रात्र निशारे जनम लभिली रात्र निशारे। ओरियारे रचित बर्नटिकारे मध्धु लेखाएजी। जे खुंटिया दिनबंधु मर तातो अहो कुलरे जे ताहांक जातो महर माता नाम पद्मा बती दखिन दिगन रुपवती संतती मुतांक कुमर हेले की हेबो तांक कुलगत्र नहीम ठाबो। जेऊं ख्यत्रिय कर्म परित्याक करी लेखाय कर्म करंती ताहांकु अहो करण कुहा जाए। एहां करण संहीतारे उल्लेक अची। सुन्य संगीतार प्रथम अध्याईरे अची जे दिन बंधु खुन्टियांकर बहु साधना और तपस्या फलरे जगन्नात परित्रुप्त होई निज शरीर अरु एक दिभ्य सिशुकु देई थिले। से शीसु ही अच्चुता नंद। सैसब कल औरे तांकर अनेक नमकरन करा जाई थिला किन्तु तांकर मताव पध्मा बती अबाल्यरु डाकु थिबा नाम अच्चुत थिबारु से नाम ही तांकर प्रिया नाम हे रही थिला। सब्त दस पटलरे से उल्लेक करूछंती, पामर अच्चुत नामो महर सुद्र कुलरेमु जनम, शैपरी गुरुभक्ती गितारे भी से लेखुछंती, काले काले जे मो नामो अच्चुत, माता पिता एही नामे उसत, प्रगट करी डाकीले अच्चुत, पुनी, बसंत जन्त्र रेशे लेखुछंती, काले काले मो नामो अनन्त, ठके डाकंती आरे अगणीत, प्रगट करी डाकीले अच्चुत, माता पिता एही नामे उसत, अच्चुत बली सभिये डाकीले ठकाए लोको उपहास कल्ले। अच्चुत नन्द, गोपालो कुलर गुरु हेई थिवारू तांकु गोपालो राजा मध्यों डाकंती। चौरासी जंत्ररे अची अच्चुत दासमु गपालो राजा गपालो जातीकु कली परजा। साधक प्रपरो अच्चुता नंदंकर बाल्यकालो शेते उज्जल मय जना जाए नहीं। साधारन सिसु बोली सेई निकटर थे बाँ आमबगो चमुल चार्ट साड़ी रे शे पाठ़ पडु थांती। पडिवारे वी तांकर सिम्ति मनन थाए अन्यमनसक रहंती सर्वदा। सिख्यक मधोय मध्य जाणी पारंदी नाई जे सेई सिसुर अंतरालरे एपरी एक अपुर्भ अग्निसिख्या प्रछन नरे जली उटूची। पड़ी एणे तेने बुलु थिवारू पिता माता गुरुजन मानंक ठारू केते निर्जातना जे तांकु सहिवाकु पड़ी ची तार सिमा नाई। कहाकु सतेजे परी खजिला परी घुरी बुलु थाए तांकर चक्षु। 227 कु मात्र पांच बर्ष विधातार निर्देश अन्य प्रकार कसायो कौपिन वसनधारी कमंडलू हस्त जनेईक ब्राम्हन सन्यासी से पिलाटिकु मंतर प्रदान करी थिले। दिख्यादान परे दिनबंधु पचारीले प्रभु तमे किये के उठारे आपणंकर साख्यात मिडिवो सन्यासी कोईले पूरी गले आमे देखा मिडिवो ए आमर भक्त हेतु सिष्च करिवापाईं आसी थिलु। दिख्याग्रहन परे अच्चुतानंदंकर मनो विशेस भावरे विचरीतो हेवाकु लागिला तांकर एने तेने भूलिवा बंध हेई गला सतो किन्दु सर्भदा निरोब रहिवाईं देखा गला एहादेकी तांकर पिता माता विशेस चिंतीतो हेले सुन्य संगीतारे अ अठन किछी दिने पुनी खेडरे मनो जडिला कर्मर बासना पुर्बर लिखन घररु मनो छिडिला शेई परी अच्चुतान अंदंकर 12 वर्ष बयस हेला बेढकु दिन बंधु पिलाटीर चिंतारे व्यतिवस्ट है परिले से निराचल धामकु अच्चुतान अंदंकु सांगरे दरी सेठारे पहंची चयतन्य मंडरी थिबार देखिले पिलाटी चयतन्य मंडरीरे प्रवेश करन ते भाबांतर जन्मिला ता परे से चयतन्य महाप्रभु सनातन गश्वामिंक माध्यमरे तांकु दिख्या प्रदान कले से ही ठारु माला तिलोको अहरी नामर प्रेमरे पुर्भजनमर स्मृती तांकर जाग्रत हेला से खलो करताल धरी किर्टन रत हेले शे सुन्दर भाबरे गाई पारु थिले औनाची पारु थिले तांकर बेशमध्य अत्यंत मनरम थिला ताहा ब्रम्ह गपाल वेशबली लेखा हैची स्तुती चिन्ता मनिरे जोटी कुहाँची बिना बाद्य बिनोदेन महितं कृष्ण मानसं नाना कौतुक भोगेन त्वं मे पातु महा प्रभो पता का छत्री कात्राना बेनु बेत्र बिनोदनम शिंगी का मुरलिस्च चैव त्वं मे पातु महा प्रभो एई दिख्यादान परे गुरु सनातन गश्वामी बास्री चरण स्वामी कहिले जगन्नात ही कृष्ण कृष्ण ही जगन्नात जिये कृष्ण से चैटन्य एणू एहार कोनसी बिभेद रहीबन करीब नाही जगन्नात निर्याकार ओ चैटन्य शाकार गोटिय मात्र कथा तुमे ओ अर्थ जगन्नातं कठारू चुत अर्थात स्खरीत हेतु तुम्भर नाम अच्चुत होई छी मुँ बहु दिन धरी तमकु लडू थिली बर्तमान मकामस्य शेला तुमे मर एकमात्र सिष्च ओ अन्य सिष्च मर केही नांदी तुम्भे के बल गोटिय सिष्च करी वैश्णवधर्म प्रचार करी पाप ताप अंधकाररू मानवकुनकु उद्धार करी बो गुरुंकर कथा अनुशारे अच्चुतानंद एकमात्र सिष्च रामदास कु शिख्चा देई थिले रामदासंकर थिले किन्तु 16000 सिष्च गुरु निर्देस अनुशारे अच्चुतानंद निजर असाधारन बुद्धि प्रयोक करी धर्म प्रचार पाई अग्रसर समयरे राजा प्रता बुद्र देवंकर निर्देस अरे सुन्य बामफिरे भजन करी परिख्चा उतिर्ण होई ब्रामभन और राजा समस्तंकर सम्मान रपात्र हेई थिले तांकर नुतन बॉष्णव धर्म तत्त ग्रहन करी बाकु बहुलक व्याकूल हेले शेमानंकु दिख्षित करी पारी थिले सुन्य संगीतारे उल्ले कची जे अच्चुतानंदंकु प्राची खेत्र निकटबर्ती रुषी आश्रम रेथिवा गोरेक नात बालविर सिंग बालुंगा दास औ सिध्ध बारांगादिंक सहमध्य प्रतिदंदिता करी बाकु परि थिला मात्र नुतन जगमार्ग दर्षक चुतानंदंक निकटबरे समस्ते निस्प्रभ हई पडि थिले वयष्णव धर्मरे अनुप्राणिता हेवा परे आउकेही प्रतिदंदि नथिबारु पंचसखा माने सहजरे वयष्णव धर्म प्रचार करी शेतिरे पूर्ण सफलता लाब करी थिले सेत्यवेड़कु सुन्य भामफिरे सुन्य भजन करी अच्चुतानंद समस्तंकु विश्मय सागररे निमध्जिता करी थिले ठीक सेत्यकी बेड़े जसबन्त बलराम जगन्नात अनननंक सहिता तांकर परिचय घटितिला बली आलचकमाने मतदियंदी पंचो सखांको मध्यरे एक चिन्ता एक भाबना पूरी रही थिला तथापी अच्चुतानंदंकु समस्त सखा विशेश भाबरे शम्मान प्रदर्शन करूथिले बली उल्लेक रही ज़िए अच्चुतानंदंकर जीबन संपर करे जो तथ्य मिले सेठी कुहाईजी जे प्रसिद्ध तांत्रिक विरसिंग, रही दास, बाउडी, कपिल, बालिंगा दास, प्रभृतिकर विशाई सुन्य संगितारे अच्चुतानंदं अलपपदरे बर्नना करी, शेमाने पूर्भ प्राची कुल बनरे आश्रम करी निवास करू थिले, एबं शे निजे शेमानंकर समसामईक थिबा उल्लेक करी शन्ती ओडीशा देशरे अर्थात खोर्धा अपूरी अंचलरे पांचो कोश बापांचा कोशी मध्यरे अर्थात पूरी निकटवर्ती पांचो कोश परिमित अंचल बर्तमानर बहु ब्राम्हल सासन अध्धूसित अंचल अनन्त पूर सासनर द्विजबर सर्मांकर बालुत कुमर माधुरी बालक अभस्थारे अर्थात बारबर्ष बयस समरे गुरुह त्याक करी पुर्भ प्राची कुलरे अभस्थित दंडकार अन्य भितरे बीर सिंहादी तपी रूशी मानंकर आश्रम निकटरे पहंचिला शेठारे जने मुनिंकर सेबा करूथिबा बेडे बीर सिंहादी मन जानरे प्रुथी प्रदक्खिन करूथिबा सुनी से मंत्र विद्या गोपनरे सिख्ख्या कला दिने मुनी गुरू तांक उपरे रागी बारू बालुत माधुरी मंत्र बलरे गुरूँक देहकु जलापडा कला मुनी गुरूंकर असईह जंत्रना हे बारू सबु तपी रुसी सांती बारी सेचन कले एबं मुनींकर प्राणरक्ख्या हैला एथिरे मुनी मने बिचलीत होई घोर कलीर आगमन आसंका कले एबं मनजान विद्या आउकार्जोकारी नहेउ बली अभिसाप देले सेई दिन ठारू मनजान चलीबा बन धेला बहु रुसी अचल होई पडिरोहिले एही मंत्र सक्ती साधनारे बहु जगांत नागांत तांत्रिक रत थिले रुसी तपी मनंको सापरे समाने निराकार मंत्र ग्रहन करी थिले पंचसखा एई प्राची कुलस्थ रुसी आश्रम बनकु जाई एई साधक रुसी मनंको निराकार मंत्र रे दिख्खित करी थिले एही विशय अच्चुता नंद लेखी चन्ती एप्रसंग रे आश्रम बनरे को सभा है इतिला बिरसिंगादी रुसी मनंको पंचसखा निराकार प्रभु जगन्नात बानी आनिथिबा प्रकास करी थिले पूर्वे द्वापर रे स्रिकुष्ण और अस्ट पाट महिशी मनंको सह सुधारमा रुपी अच्चुता नंद गलककु जाई नित्यराश दर्शन करी थिबा एबं शेठारे ब्रुद्ध माता तांकु निराकार मंत्र और भजन उपदेश प्रदान करी थिबा बर्णना करी थिले एथिरे रुसी तपीमाने संतुष्ट होई निराकार मतकु ग्रहन कले एबं हरी हरी सब्द कले एई हरी सब्द द्वारा अचल रुसी माने सचल हैले एबं समस्तंक मनरे आनंद जात हैला कभी एमिती लेखी छन्ती अमलान बस्त्र जे सुबर्न निजोगीले सुन्य मंत्रे निराकार मंत्र उच्चारीले उठिला हरी सब्द पुरिला ब्रम्हांड अचले चलीले मन दंड ही प्रचंड आनंद पुलक जे हईन सर्भरुसी आम्भे जे आईलु बाबु निराकार घसी पुरिरे तांकर को परिख्या प्रसंगरे मध्य किम्बदंती रहुची अच्चुतानंद बहु वर्ष पुरिरे रहितीले एबं ज्यानार्जन असाधन भजन रे काल अतिभाहीत करी तिले शे बेदो बेदांतो पाठ करी निराकार उपासनाकु मुख्य भाबरे प्रचार करी थिले तांकर सास्त्रवाख्या सुनी स्रिखेत्र पुरिर जगन्नात मंदीर भितरे थिवा मुक्तिमंडपर ब्राम्हन पंडित माने बीचली थेई परी थिले निराकार मंत्र, जंत्र, शाधना, प्रव्रुति, पुराण और उपनिसदरे सम्मत नथी बारू एहा उद्भट कलपना बली पंडित मानेंकु प्रतियमान हे उथिला अच्चुतानन्द सुद्रथाई सास्त्रार्थ करुथवा विचय सेमाननंकु असंगत भधला अच्चुतानन्द कु परिख्या करिया पाई सेमाने महराजा प्रताव रुद्र देवनकु अनुरोद कले प्रताव रुद्र देव अच्चुतानन्द कु प्रकास्य सभारे परिख्यार कथा कोईले अच्चुतानन्द निर्याकार भजनर तत्तो सम्वंदरे प्रस्णवे बारू छे सुन्दर भावरे बुजाई तिले। अच्चुतानन्द यहार परिख्या देई थिले। निराकार ध्यानरे अच्चुतानंद समाधिलाव करी तिले परिख्यारे उतिर्णवा परे राजा तांक प्रती वेशी भक्ती ओ आदर देखाई थिले बांकी मुहानरे निवास प्रतिस्था करीबा पाई राजा अनुमती देई थिले ब्राम्भण माने लाजरे कीची कही पारिले नाई ए कथास तांकर सुन्य संगीता ग्रण्थरे बर्णना अच्छी शेई परी गपालंकु दिख्यादान बाबदरे मध्या अच्छी जे अच्छुतानंदंकर गोरव प्रति पत्ती से इदिन अठारू ब्रुद्धी पाईला तांकर सिश्च गस्ठी मध्या संख्या बर्धी तो हैला से द्वापर जुगरे गपाल रूपरे जन्मग्रहन करी थिवारू ए जन्मरे गपाल मनंकु उद्धार करिवा पाईं से मनंकु मंत्र उपदेस देले बली कभी कही छन्ती गपाल मनंकु सिश्च करी थिवारू से साधारन रे गपाल गुरू नामरे परिचित हैले उतकलर बहु प्रांतरे गपाल मने तांकर सिश्च है थिले पुरी अबस्थान कालरे निजधर्मबत प्रचार करिया पाई अच्चुतानन्द उतकलर बिभिन्न स्थान बुली थिले अबंग बिभिन्न स्थानरे मठ़ प्रतिष्ठा करी थिले कटक जेल्लार नेम्माल मठ अच्चुतानन्द कर अन्यतम प्रधान पिठ जहा बांकी मुहान निकटस्थ अंचलरे प्रतिष्ठीत है इची आज एतिकिताओ परबर्ति समभरे तांकर बिभाह अन्यान्य प्रसंग संपर करे आलचना करिबा नमस्ते कोमेंटरे जा चाहिंबे लेखी परिवे नमस्ते